अभी मैं अपने निजी ग्राम bawanganj kodha कटिहार में हूँ और यहाँ पे एक हृदय विदारक घटना हुई है और यहाँ पे किसान के फसल को बर्बाद किया गया है। वो किसान जो अन्न को उगाता है और कई सारे सैकड़ों लोगों की पेट को भरता है, उस किसान के साथ कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा रात के अंधेरे में लगभग दो एकड़ से ऊपर के ज़मीन में लगे हुए फसल को बर्बाद कर दिया गया है, जिसमें लगभग जिसमें मुख्य फसलों में केला, मकई और महोगनी इस तरह के फसल लगे हुए हैं। और घटना के बाद जब लोग यहाँ पे पहुँचे हैं तो तमाम जो ग्रामीण हैं यहाँ पे इस घटना स्थल को देखने के लिए आए हैं और बहुत सारे ग्रामीणों का यहाँ पे भीड़ पड़ा हुआ है। और आप देख सकते हैं कि हमारे, हम जिस खेत में अभी खड़े हैं उस खेत के चारों ओर जो नन्हे पौधे हैं केला के, जिसको लगभग साल भर साल भर पोसने के बाद बड़ा किया जाता है और किसान सोचता है कि अगले साल मैं इस फसल को काट करके अपने निजी लाइफ की कुछ काम को करूँगा। लेकिन ऐसे में अगर किसान के फसल को बर्बाद कर दिया जाए तो आखिर किसान क्या करेगा? ऐसे में किसान का कहीं ना कहीं बुरा हाल हो जाता है जब उनके फसल, उनका फसल उनकी आंखों के सामने बर्बाद होता है। तो अभी बहुत सारे ग्रामीण भी हैं, उनसे भी बात करेंगे और जो सबसे पहले जो किसान है जिनके फसल को बर्बाद किया गया उनसे बात करेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
विजय कुमार भगत।
ये आपका किसी से निजी दुश्मनी था जिसकी वजह से
नहीं कुछ नहीं कहीं कुछ नहीं है।
कौन कौन सा फसल लगा हुआ था जिसको बर्बाद किया गया?
केला है मकई है।
केला और मकई है, महोगनी भी है।
हाँ हम भी है।
अच्छा, ये घटना दिन में की गई है या रात में की गई है?
रात में हुआ है।
कितना ज़मीन में लगा हुआ फसल बर्बाद किया गया?
करीब दो एकड़ मान के चलिए।
सारा फसल आपका है या फिर और भी लोगों का?
नहीं मेरा है और मेरा भाई लोग का है।
अच्छा, किसी से
केला मेरा भाई का है जो कि बगल में भतीजा मेरा खड़ा है और मकई मेरा है।
मकई आपका है, केला आपके भाई जी का है।
हाँ जी सर। हाँ मेरा भाई का है।
किसी से निजी दुश्मनी थी आसपास में?
किसी नहीं बगल में मेरा भतीजा है उससे बात कीजिए केला वाला से।
अच्छा, आ, आपका फसल है।
जी मेरा फसल है।
आ, सबसे पहले अपना नाम बताइए।
मेरा नाम चंदन कुमार है, वार्ड नंबर चौदह, ग्राम बावनगंज, प्रखंड कोढ़ा।
किसी से निजी दुश्मनी था आपका जिसकी वजह से इतनी बड़ी घटना को अंजाम दी गई?
नहीं, किस किसी किसी से नहीं, किसी से नहीं।
तो फिर इस तरह से आपके साथ कोई क्यों करेगा?
अब भगवान जाने क्या किया उसके मुझ में क्या आया, काहे का किया। किसी से तो मेरा कोई दुश्मनी नहीं था।
लोगों को परेशान वगैरह करते हैं।
कुछ नहीं, किसी के साथ कोई व्यवहार गलत मेरा नहीं होता है। और हम तो अपने पूरे समाज से लोग जानते हैं कि ये कैसा व्यवहार के लड़के हैं, इनका परिवार कैसा है।
लगभग दो एकड़ से ऊपर का आपका फसल को बर्बाद किया गया है और
करीब करीब एक डेढ़ लाख रुपया से अधिक का मेरा केला में क्षति हुआ। मेरा इकहत्तर गो पेड़ मेरा महगनी का लगा हुआ था, उसको भी काट दिया गया जो पाँच फीट के करीब करीब लंबाई में था।
ना किसी से दुश्मनी, ना किसी से आपत्ति, उसके बाद भी एक सीधे साधे किसान को परेशान करना आज के समाज में कुछ ऐसे असामाजिक तत्व हो गए हैं, ऐसे लोग हो गए हैं जो किसी की उन्नति को देखना नहीं चाहते और कहीं ना कहीं उसके टांग खींचने के पीछे पड़े रहते हैं। ऐसे में हमारे साथ पिंटू जी है जिनके ज़मीन में लगा हुआ फसल जो भी था, केला था, महोगनी था, मकई था, सभी चीज़ों को नष्ट कर दिया गया है और यूँ कहा जाए कि पूरी तरह से इनको बर्बाद कर दिया गया, बर्बाद कर दिया गया है। लगभग कितना का नुकसान हुआ होगा आपका इसमें? इधर
कम से कम दो लाख के आसपास।
अच्छा, अभी जो बिहार गवर्नमेंट है, जो प्रशासन है, स्थानीय प्रशासन है, कृषि सलाहकार है, कृषि से जितने भी पदाधिकारी है, क्या मांग करते हैं? मुआवजा वगैरह क्या मांग करते हैं?
अगर हो सके तो मिल जाए तो बहुत अच्छा ही होगा।
अच्छा, मुआवजा चाहते हैं।
मुआवजा चाहते हैं।
इसके लिए कहीं पे आप आवेदन दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं? क्योंकि मुआवजा के लिए तो आवेदन देना पड़े।
अभी तो फिर अब हम हमने हमारे पंचायत के जितने प्रतिनिधि हैं उनसे वो उनको बुला के प्लॉट पे सबको बुला के दिखवाए हैं, देखे हैं और अब आगे की प्रक्रिया जो हो।
प्रतिनिधि लोग आए थे यहाँ पे।
जी।
अच्छा, और भी बहुत सारे लोग हैं जिनसे बातें करेंगे। आ, ये जो प्लॉट देख रहे हैं पूरी तरह बर्बाद पड़ा हुआ है और सारा का सारा केला का फसल बर्बाद हो रखा है। इसमें आपका भी प्लॉट है?
हाँ ये मेरा ही प्लॉट है ये मेरे बड़े भाई थे और मैं आपके माध्यम से यही कहना चाहता हूँ जो किसान अभी जो महँगाई चल रहा है और इतना मेहनत करके इतना महँगाई के दौर में कर्ज लेके किसान क्रेडिट कार्ड जो है किसान जो बैंक से लोन लेके खेती करते हैं अगर उनका फसल इस तरह असामाजिक तत्वों द्वारा या जो भी लोग इस तरह का अंजाम दे रहे हैं मैं आपके कैमरा के माध्यम से ये कहना चाहता हूँ वैसे लोग अगर समाज के के तमाम लोग हमारे यहाँ मौजूद हैं अभी अगर उनके नज़र में किन्हीं के नज़र में वैसे लोग आ जाएँ जो कि इस तरह के घटना को अंजाम देते हैं उनको तो सबसे पहले अपने समाज के स्तर से उन पर कार्रवाई करनी चाहिए। और मैं अपने आपके कैमरा के माध्यम से प्रशासन को और जो भी लोग हैं जनप्रतिनिधि लोग हैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि ऐसे लोगों को पकड़कर सबसे पहले उस पर उचित कार्रवाई कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए ताकि वो आगे चल के इस तरह के घटना को अंजाम नहीं दे सके। ताकि किसान हमारे देश के लिए सबसे महत्वपूर्ण और अग्रणी है विकास करने के लिए। और इस तरह की घटना अगर बार बार होती रहेगी किसानों के साथ तो किसान बेचारे कहाँ जाएँगे?
किसी पे शक भी है आप लोगों का?
नहीं नहीं ऐसा तो किसी पे अभी शक जा नहीं रहा है।
कुछ स्थानीय लोगों के द्वारा बताया गया था कि आठ से दस साल पहले लगभग इसी तरह की घटना आपके साथ।
हाँ वो हमारे चाचा जी का ही प्लॉट था जिसमें कि उसको भी वो केला का घास तो अभी छोटा था वो तो बड़ा वाला घास था जो कि फूटने के कगार पे था उसको काट दिया गया था।
तो जो स्थानीय लोग हैं उनके द्वारा बताया जा रहा है कि लगभग आज से दस साल पहले भी इनके परिवार में इनके फसल के साथ इसी प्रकार की घटना को अंजाम दी गई थी और फसल को बर्बाद कर दिया गया था। आप जितनी दूर तक हमारे साथ चलेंगे उतनी दूर तक आपको दिखेगा कि ये जो प्लॉट है ये केला का प्लॉट है जिसको पूरी तरह से नष्ट कर दिया गया है। रात्रि के अंधेरे में कुछ असामाजिक तत्व घुसे और सिर्फ इसी के प्लॉट को नहीं, आसपास में जितने भी मकई के फसल है उन फसलों को और एक एकड़ केले के साथ साथ एक एकड़ मकई को बर्बाद किया गया और लगभग सौ के आसपास महोगनी का पौधा लगा हुआ था जिस पौधे को भी बर्बाद किया गया है और पूरी तरह से काट के नष्ट कर दिया गया है। घटनास्थल पे अभी पंचायत के प्रतिनिधि हैं और समिति भी है, इनसे हम बातें करेंगे कि आखिर इस प्रकार की घटना को इनके पंचायत में अंजाम दी गई है, क्या वजह है, क्या आपसी दुश्मनी थी या फिर जानबूझ करके इस घटना को अंजाम दिया गया है। सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम शिव शंकर सिंह है। वर्तमान में पंचायत समिति हूँ।
लगभग आपके वार्ड से आपके जो ग्रामीण हैं उनका फसल लगभग दो एकड़ से ऊपर का बर्बाद कर दिया गया।
ये तो बहुत बड़ी दर्दनाक वाली बात है और ऐसे हम लोग पता किए तो ऐसा उनके साथ कोई तरह का विवाद, कोई दुश्मनी नहीं थी। लेकिन ऐसा जो घटना किया है, बहुत बहुत ही बहुत अत्यंत दुखद वाली बात है। ऐसे घटना नहीं होनी चाहिए, जो भी किए हैं वो बहुत गलत किए हैं।
उनके अनुसार से किसी के साथ उनकी दुश्मनी नहीं थी, लेकिन जिस प्रकार से घटना को अंजाम दिया गया है, जैसे में उन तीनों भाई की फसल जहां जहां है सिर्फ उन फसलों को बर्बाद किया गया है और उनके सेक्शन बोरिंग जो है उसमें बांस डाल दिया गया है। ऐसे में देखने से तो यही प्रतीत होता है कि कहीं ना कहीं आपसी दुश्मनी की वजह से इस घटना को अंजाम दिया गया है। क्या लग रहा है आपको कि आखिर क्या हुआ होगा?
इसमें तो हम लोग को अनुभव नहीं है कि उन क्या कि उनका बातचीत व्यवहार विचार जो हम लोग के साथ में रहा सब दिन, वैसा में से कहीं भी दुश्मनी का ऐसा नहीं आ रहा, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ तो कुछ सुराग या कोई बात तो है ज़रूर, तभी ऐसा घटना का अंजाम दिया गया है।
और अभी आप देखिएगा कि सिंचाई करने के लिए जिस बोरिंग को लगाया जाता है, इस बोरिंग का जो सेक्शन पाइप है उस सेक्शन पाइप को भी काट दिया गया है। काट दिया गया है ना, सेक्शन पाइप को भी काट दिया गया है। और जो बोरिंग है इतनी ज़्यादा दुश्मनी निभाई गई है कि इसमें बोरिंग में बांस डाल दिया गया है ताकि इस, इसको सही नहीं किया जा सके। आप देख सकते हैं सेक्शन पाइप को काट के फेंका हुआ है और अंदर की तरफ लाइट करके दिखाओ तो थोड़ा सा बांस डाला हुआ है। मोबाइल से लाइट दिखाई कोई आदमी। आप देख सकते हैं कि ये बोरिंग है जिसमें बांस डाल दिया गया है ताकि बांस ना निकल सके और फिर से सिंचाई करने के लिए फिर से बोरिंग करवाया जा सके। आखिर जब जो किसान है वो कह रहे हैं कि हमारा किसी से नि-, कोई निजी दुश्मनी नहीं है, फिर इस तरह की घटना आखिर कोई कैसे दे सकता है? किसी के साथ कोई किस इस तरह से क्यों कर, करेगा? इस घटना की जितनी निंदा की जाए उतना ही कम है, चूँकि जो किसान होते हैं ना वो सिर्फ अपनी फसल को नहीं उगाते हैं, वो सैकड़ों लोगों, हजारों लोगों के भोजन का माध्यम बनते हैं, अपने फसल से हजारों लोगों का पेट भरते हैं, जिसके बाद आखिर वो किस तरह के लोग होंगे जो सिर्फ किसान ही नहीं उनके साथ साथ जो हजारों लोग इस अन्न को खाते जिससे अपना पेट भरते, उस अन्न को नष्ट कर दिया गया। लोग कहते हैं कि अन्न को कभी बर्बाद नहीं करना चाहिए, अन्न का अपमान नहीं होना चाहिए, फिर कैसे असामाजिक तत्व लोग थे जो फसल को बर्बाद किए हैं। ये मकई का फसल है, आ, लो आ, लगभग दूर दूर तक जहाँ तक आपकी नज़रें जाएंगी वहाँ तक मकई के और केले के फसल को बर्बाद किया गया है। और, और देख करके रूह कांप जा रहा है, इस प्रकार की घटना को अंजाम दिया गया है। लगभग अगर यूँ कहा जाए कि दो से तीन लाख का नुकसान तो ज़रूर इसमें हुआ है किसान का। किया गया है उनमें किन किनका किनका फसल था?
तो मेरा विजय कुमार भगत मेरा नाम हुआ, मेरा है और मेरा एक भतीजा का है थोड़ा सा, और सुभाष भैया का है।
आ, नाम बताइए जिनका जिनका है।
हाँ, मेरा नाम विजय कुमार भगत है, मेरा यही होगा।
अच्छा, और उसके बाद और किनका फसल है?
और उसके बाद सुभाष कुमार भगत है और छोटू का है।
और?
हाँ छोटू।
लगभग कितने एकड़ प्लॉट को बर्बाद किया गया?
दो एकड़।
कितना नुकसान हुआ होगा?
लगभग अभी तो लागत कम से कम दो लाख से प्लस चल जाएगा सिर्फ लागत खेती करने में। केला का फसल और महोगनी का पेड़ लगभग इकहत्तर गो गाछ अभी खड़ा था और शाम में घूम फिर के खेत से गए तो कहीं कुछ नहीं था और सुबह जब चाचा जी आए खेत घूमने तो देखते हैं कि पूरा फसल का यानी नुकसान पूरा एकदम करके चले गया है कोई।
जो कटिहार के कृषि पदाधिकारी है, जो प्रशासनिक व्यवस्था है, उनसे मुआवजा चाहते हैं?
हाँ हाँ मुआवजा चाहते हैं। अब इतना भारी नुकसान हो गया, हम लोग अभी केसीसी लोन है अभी तक सधा नहीं पाए हैं और ये नुकसान होने के बाद कहाँ से हम दे पाएंगे। और।
मतलब जिनके साथ इस घटना को अंजाम दिया गया है, लोन पे लेकर के खेती किया जा रहा था और उम्मीद लगाई गई थी कि फसल के पूरा होने के बाद, इसी फसल की कटाई के बाद वो लोन को, उस लोन की भरपाई की जाएगी, लेकिन फसल की कटाई क्या हो पाएगी, फसल तैयार होने से पहले ही असामाजिक तत्वों के द्वारा नष्ट कर दिया गया है, जो कि बहुत बड़ी घटना है और कहीं ना कहीं मानवता को शर्मसार करती है कि इस प्रकार की घटना को अंजाम ना दिया जाए तो।